जय हिंद साथियों, मैं आपका साथी भूतपूर्व सैनिक मनोज सिंह। आप लोग सोच रहे होंगे सर एक महीने तक आप कहाँ गायब रहे। आज की वीडियो में आपको मैं सारे जवाब देता हूँ। साथ ही बात करेंगे तीन प्रमुख मुद्दों पे। पहला, महाराष्ट्र चुनाव में agniveer का मुद्दा गायब क्यों है? दूसरा, हरियाणा चुनाव के बाद agniveer का मुद्दा क्या कमज़ोर पड़ गया है? तो आज ये जो दो महत्वपूर्ण पॉइंट है आपको मैं समझाता हूँ कि agniveer का जो मुद्दा है क्या सच में महाराष्ट्र चुनाव के बाद में कमज़ोर, हरियाणा चुनाव के बाद में कमज़ोर पड़ा है नहीं है, उस पर उत्तर दूंगा। लेकिन उससे पहले बताता हूँ कि एक महीना मैं कहाँ था। दोस्तों आपको पता ही है कि मैं आफ्टर रिटायरमेंट भी एक कंपनी का फील्ड सिक्योरिटी ऑफिसर हूँ, तो यहाँ मैं काफ़ी बिजी रहता हूँ। लेकिन कहीं ना कहीं मेरे अंदर में भी एक पीड़ा थी। मुझे बहुत उम्मीद थी कि हरियाणा के जो चुनाव परिणाम होंगे, कम से कम कोई भी पार्टी जीते उससे मतलब नहीं था, लेकिन जो सत्ता में बैठी हुई पार्टी थी उससे मतलब ज़रूर था कि हाँ कहीं ना कहीं जनता का मैंडेट ऐसा आएगा कि उन लोगों को एक सबक मिलेगा। ऐसा हुआ नहीं। कभी-कभी ऐसा होता है कि जो आप लोग चाहते हो या सोचते हो वो चीज़ होता नहीं है। चलो ये बात बहुत अच्छी है कि वहाँ के जो सीएम है नायब सैनी, उन्होंने एक चीज़ बोली थी कि अग्निवीरों को मैं एक को भी बेरोज़गार नहीं रखूँगा। अब अच्छा है, चार साल के बाद agniveer भी आ जाएंगे, पाँच साल का उनका कार्यकाल है, देख लेंगे कि उनकी बातों में वजन कितना है। लेकिन क्या इसका मतलब ये है कि मैं agniveer का मुद्दा ना उठाऊं? तो ऐसा बिल्कुल नहीं है, मैं agniveer का मुद्दा उठाऊंगा। कहीं ना कहीं मन निराश ज़रूर था क्योंकि वहाँ से हरियाणा एक ऐसा स्टेट है जहाँ से कि आपने देखा होगा किसान आंदोलन के थ्रू बहुत सारे किसानों ने अपना दुख व्यक्त किया था, सरकार से अपनी मांगे रखी थी। उसके बाद में पहलवानों का वहाँ के अपमान हुआ। उसके बाद में वहाँ से बहुत सारे सेना में आने वाले युवा प्रैक्टिस करते हैं इंडियन आर्मी में आने के लिए। agniveer के आने के बाद में उनके मन के ऊपर में क्या प्रभाव रहा ये लोग आप जानते हैं। साथ ही वन रैंक वन पेंशन में ये एक जो हमारे पीवीआर रैंक है, पीवीआर जो रैंक होता है यानी कि हमारे जवान और जेसीओ का, उनको जो ओआरओपी सही वाली दी जानी चाहिए थी वो नहीं दी गई। पूरा अधिकारियों को ही इसमें उसका बेनिफिट मिला हुआ है। तो कहीं ना कहीं मुझे लगा था कि सबक सिखाएंगे, लेकिन ऐसा कुछ हुआ नहीं। कभी-कभी अपने मन की भी नहीं होती है। हालांकि वहाँ पर योगी, योगी जी की वजह से सरकार बस गई, मुझे ऐसा लगता है। बटेंगे तो कटेंगे वाला जो उनका डायलॉग वो काफ़ी फेमस हुआ। और योगी जी का मैं भी बहुत बड़ा फ़ैन हूँ। हालांकि मैं बीजेपी या कोई पार्टी वाला नहीं हूँ मैं कि हाँ मैं ये है वो है, मैं जो अच्छा प्रत्याशी होगा मैं उसका हमेशा ही फ़ैन रहा हूँ। जैसे नितिन गडकरी जी हैं, वो हमारे सम्मानित नेता हैं, मुझे अच्छा लगता है, बहुत अच्छे लगते हैं। काश हमारे देश के पीएम वो होते तो आज हमारे देश की तकदीर और मतलब मज़ा ही कुछ और होता। खैर सब चीज़ अपने मन की होती नहीं है। चलिए अब बात कर लेते हैं कि महाराष्ट्र चुनाव में agniveer का मुद्दा गायब क्यों। ये इसलिए गायब हो गया क्योंकि अब यहाँ पर सब, सब चीज़ें जो है वो कहीं ना कहीं उसके लिए हम भी रिस्पॉन्सिबल हैं।
आदमी जात पात सब में बट के रह गया है। इसलिए अब हर कोई आदमी अब ये सोचता है यार कि कहीं हमारा धर्म खतरे में तो नहीं है। इतने साल मुगलों ने हमारे ऊपर में शासन किया, वो हमारा धर्म ख़त्म नहीं कर पाए, तो आज की डेट में तो किसी की क्या औकात है कि वो धर्म को नुकसान पहुंचा सके। हाँ, नुकसान टुच्चे मुच्चे लोग होते हैं एक्चुअल में, जो इस प्रकार के कर्म करते हैं उनका उनके धर्मों से कोई लेना देना नहीं होता, क्योंकि कोई भी धर्म कभी गलत करना नहीं सिखाता, कोई धर्म कभी किसी का बुरा करना नहीं सिखाता, कभी कोई भी धर्म मार काट करना नहीं सिखाता है। और जो ऐसा करते हैं वो साले धर्म के नाम पे धब्बे हैं, वो चाहे कोई भी धर्म के हों। तो इन चीज़ों की हम घोर निंदा करते हैं। जो लोग दूसरों के प्रति गलत सोचते हैं या दूसरों के प्रति गलत करते हैं, वो कभी अपने धर्म को नहीं बचा सकते, वो बहुत घटिया लोग होते हैं। ये चीज़ हम जानते हैं, क्योंकि हमारे फ़ौज में विभिन्न संस्कृतियाँ आती हैं, लोग अलग अलग क्षेत्रों के रहने वाले एक साथ मिलते हैं, रहते हैं। हम लोग अठारह साल, बीस साल, बाईस साल, अट्ठाईस साल, बत्तीस साल साथ में रहते हैं, नौकरी करते हैं और कितना अच्छा लगता है। आफ्टर रिटायरमेंट आगे भी आगे मुझे अपने सारे सारे दोस्त याद हैं, कोई नॉर्थ ईस्ट का है, कोई कहीं, कोई साउथ का है, कोई ईस्ट का है, कोई नॉर्थ का है। तो ये चीज़ें एक फौज के अंदर में बहुत अच्छी है यार कि यहाँ जात पात धर्म से हर चीज़ से हटके सोचा जाता है। हम सब एक भारतीय हैं, हम लोग यही सोचते हैं और ये सबको भी सोचना चाहिए। तो महाराष्ट्र से चुनाव जरूर गायब है, क्योंकि देखिए ये चीज़ तो है ही है, इसमें कोई डाउट नहीं। Agniveer का मुद्दा गायब है, क्योंकि किसी भी बड़े नेता ने यहाँ Agniveer के लिए अभी तक एक शब्द नहीं बोला कि सेना से अग्निपथ योजना वापस की जानी चाहिए, उसके बदले परमानेंट भर्ती जैसे होती थी वैसे होनी चाहिए। या उन युवाओं का दर्द नहीं बोला जिनके कि एयरफोर्स वालों का जिनका कि ज्वाइनिंग बाकी था, उनका ज्वाइनिंग नहीं दिया, या आर्मी में उन लोगों को बच्चों का जिनका रिटर्न एग्ज़ाम पेंडिंग था उनका शायद रिटर्न एग्ज़ाम हो जाता, उनके ऊपर में एक भी पॉइंट किसी भी नेता ने पक्ष या विपक्ष ने नहीं बोले। बोले होते तो ज़रूर खुशी होती है हमें। अब मेन सेकंड मुद्दा है कि हरियाणा चुनाव के बाद में Agniveer का मुद्दा कमज़ोर पड़ गया क्या? इसमें कोई शक नहीं। जहाँ तक मतलब मेरा मानना है, मुझे भी ऐसा लगता है कि हरियाणा चुनाव के बाद में Agniveer का जो मुद्दा है ये कहीं ना कहीं थोड़ा कमज़ोर पड़ गया है, क्योंकि वो स्टेट एक ऐसा स्टेट था कि उत्तराखंड हो गया, हरियाणा हो गया, राजस्थान हो गया, यहाँ बहुत सारे लोग इंडियन आर्मी में आते हैं, या बहुत सारे लोग इंडियन आर्मी के भूतपूर्व सैनिक हैं या किसान वर्ग से आते हैं। तो तीनों वर्ग असंतुष्ट था, लगा था कि ज़रूर सरकार को सबक सिखाएगा, पर वोट तो आप, आप भी उसी परिवार का हिस्सा हैं, हम भी उसी परिवार का हिस्सा हैं। वोट लोग के थ्रू ऐसा लगा नहीं कि ये मुद्दा इतना गंभीर है वहाँ पे। तो इसका मतलब क्या ये हो जाए कि हम Agniveer पे बात करना छोड़ दें या अग्निपथ योजना को लेके हम कोई वीडियो ना बनाएं? नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं है। अग्निपथ योजना के बहिष्कार के लिए 2002 से वीडियो बनाते हुए हैं, आगे भी बनाएंगे। आप लोगों की आवाज़ 2022 से उठाने उठानी शुरू करी थी, आगे भी आप लोगों की आवाज़ हम लोग उठाते रहेंगे। इसका मतलब ये बिल्कुल नहीं है कि हम उस कैंपेन से, स्टॉप अग्निपथ कैंपेन से दूर हो गए ना, उसका हम हिस्सा बने रहेंगे। कल से टीए भर्ती के बारे में आपको बताऊंगा, टीए के बारे में आपको बताऊंगा, टेरिटोरियल आर्मी है क्या, क्या डिफरेंस है इंडियन आर्मी और टेरिटोरियल आर्मी में, ये सब आपको जानकारी दूंगा। लेकिन इसके साथ साथ ही हर तीसरा चौथा वीडियो में मैं अग्निपथ योजना के लिए ज़रूर बोलूँगा। Agniveer yojana हमारे भारत सरकार से बंद होनी चाहिए, इसके बदले परमानेंट भर्ती होनी चाहिए, उसके लिए मैं ज़रूर बोलूँगा। बाकी आप लोगों की क्या राय है कमेंट्स में ज़रूर बताना। काफ़ी दिनों के बाद मैं आया हूँ, प्यारा सा लाइक, प्यारा सा कमेंट्स करके मेरे हौसले ज़रूर बढ़ाना, ताकि आप लोगों की आवाज़ बन के मैं आप लोगों की आवाज़ आगे भी यूँ ही उठाता रहूँ। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, भारत माता की जय।
दोस्तों सब्सक्राइब कीजिए Ex-army soldier को डिफेंस की सबसे सटीक और सबसे आसान भाषा में जानकारी के लिए। साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको नोटिफिकेशन सबसे जल्द मिले।